Hello everyone, welcome back to my channel Dixshita's vlog. आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों का साथ में शेयर करने जा रही हूँ moong dal और rohu fish का हेड का एक रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ एक कटोरी से कम moong dal लिया है। अभी इसे मैं ड्राई रोस्ट कर ली हूँ। ड्राई रोस्ट करना इसे बहुत ज़रूरी है और रोस्ट होने के बाद में मैं इसे धुला लूँगी दाल को। तो मैंने दाल धुला लिया है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी और थोड़ा सा नमक, एक चम्मच से थोड़ा कम ही डालूँगी नमक। अभी इसे एक हुसेल आने तक इसे पका लेंगे। तो एक हुसेल आ चुका है। अभी मैं जो दाल में एक्स्ट्रा पानी था उसे मैंने निकाल दिया है। और अभी मैंने यहाँ एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है और तेल गर्म होने के बाद में मैंने यहाँ डाला है दो तेज़पत्ता, इलायची, दालचीनी और थोड़ी सी जीरा। और जब जीरा चटकने लगा तो मैं उसमें ऐड करूँगी अभी प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसे अच्छी तरह से चलाते हुए थोड़े टाइम के लिए भून लेंगे। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी लाल मिर्च पाउडर और इसे भी अच्छी तरह से चला दूँगी। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टोमेटो प्यूरी जो मैंने पहले से करके रखा था, और इसे भी अच्छी तरह से चलाते हुए तब तक भुनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़े। और मैंने जो rohu fish का हेड था उसे मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। इसमें मैंने फ्राई करने का टाइम में नमक और हल्दी से इसे फ्राई किया है, तो वो मैंने दिखाया नहीं। हाँ, तो अभी मैं इसमें थोड़ी सी पानी ऐड करूँगी क्योंकि ये ज़्यादा ही ड्राई लग रहा था। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी हल्दी पाउडर आधा चम्मच, जीरा पाउडर जो चाय की चम्मच होगी उससे आधा चम्मच ही होगी ये, आधा चम्मच, और धनिया पाउडर एक चम्मच। और इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे और थोड़े टाइम के लिए इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई मीन्स इसे मसाला जब तक पकता है तब तक इसे पकाएंगे। और मैंने यहाँ स्वाद अनुसार नमक ऐड किया क्योंकि नमक तो पहले भी मैंने उसमें दाल में बॉईल करने का टाइम में ऐड किया था, और जो दाल था बॉईल किया हुआ उसे मैं अभी इसमें ऐड कर दूँगी और अच्छी तरह से चलाते हुए थोड़े टाइम के लिए इसे पका लेंगे। आप इसी तरह से दाल, moong dal की जगह पे आप दूसरे कोई भी दाल डाल सकते हैं, जैसे उड़द की दाल डाल के बना सकते हैं या चावल का साथ में बना सकते हैं। और जो मैंने फ़िश का हेड था उसे मैंने फ्राई करके रखा था, उसको तोड़ के इसमें डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे।
देखिए ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है, अभी पानी भी सूख गया है। अभी मैं इसमें डालूँगी वो जो पहले मैंने दाल का पानी रखा था वो डाल दिया है। दाल से निकाल के जितना बचा हुआ पानी था उसको मैंने निकाल के रखा था, वो पानी डाला है। और मुझे लग रहा है ज़्यादा ही ड्राई होगा और थोड़ी सी पानी इसमें ऐड करूँगी। आपको जितनी ग्रेवी रखना है उतना ही पानी आप अपना अनुसार डाल सकते हैं। तो ये उबल आ चुका है। देखिए आप इसमें राइस जैसे छोटा वाला कोई भी राइस से भी बना सकते हैं या जो गोविंदा भोग राइस है उसी से भी बना सकते हैं। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छी तरह से चला के फिर मैं यहाँ थोड़ा पानी ज़्यादा डाली हूँ क्योंकि मेरे दो बच्चे, जो बच्चे हैं ना वो ज़्यादा सूखा होने से नहीं खाते हैं, तो इसलिए। और मैंने यहाँ ऐड कर दिया है धनिया पत्ता। हाँ तो हो गया है, मैं इसे निकाल लूँगी अभी। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय बाय।